प्रश्न 20, यदि पाँच प्लस रूट तीन बटा सात माइनस चार रूट तीन बराबर सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी, तो ए और बी का मान ज्ञात करें। तो प्रश्न 20 में क्या है, पाँच प्लस रूट तीन बटा सात माइनस चार रूट तीन बराबर सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी। तो यह है प्रश्न, पाँच प्लस रूट तीन बटा सात माइनस चार रूट तीन बराबर सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी। तो ए और बी का मान ज्ञात करना है, तो हम इसको लिख लेंगे यहाँ पे पाँच प्लस रूट तीन बटा सात माइनस चार रूट तीन। अब यहाँ पे सात माइनस चार रूट तीन हर है इसका, तो सबसे पहले हर का परिमेयकरण करेंगे। तो हर में अपरिमेय संख्या है, तो इसको परिमेय बनाने के लिए हर को किससे गुना करेंगे, तो यहाँ पे सात माइनस चार रूट तीन है, तो सात प्लस चार रूट तीन से गुना करेंगे। सात माइनस चार रूट तीन को सात प्लस चार रूट तीन से गुना करेंगे, ठीक है। तो अब तब क्या हो जाएगा, हर जो है परिमेय में बदल जाएगा। अब क्या करेंगे, तो जब हर को गुना करेंगे सात प्लस चार रूट तीन से, तो अंश को भी गुना करना होगा, यानी यहाँ पे भी लिख देंगे सात प्लस चार रूट तीन, सात प्लस चार रूट तीन। तो अंश और हर दोनों में गुना करना होगा, क्योंकि जब हर को गुना करेंगे तो अंश को भी गुना करना होगा, तभी बराबर होगा अंश और हर। अब बराबर में क्या है उसको लिख देते हैं सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी, पैंतालीस ए, ये सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी, इस तरह लिख लेंगे। अब हम लिखेंगे तो पाँच, अब सबको कोष्टक में ले लेते हैं।
तो पाँच प्लस रूट तीन को सात प्लस चार रूट तीन से गुना करेंगे, ठीक है। सबसे पहले पाँच प्लस रूट तीन को सात प्लस चार रूट तीन से गुना करेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पे, तो पाँच को यानी पाँच से सबसे पहले सात प्लस चार रूट तीन को गुना करेंगे तो पाँच सते पैंतीस, तो यहाँ पे लिख लेंगे पैंतीस, पाँच सते पैंतीस, फिर पाँच से इसको गुना करेंगे तो पाँच चौक बीस, यानी बीस रूट तीन हो जाएगा, प्लस बीस रूट तीन। अब रूट तीन को सात से गुना करेंगे, रूट तीन को सात से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, सात रूट तीन। देखिए रूट तीन को अब सात से गुना करेंगे तो सात रूट तीन हो जाएगा, प्लस सात रूट तीन। उसके बाद रूट तीन को प्लस चार रूट तीन से गुना करेंगे, रूट तीन को चार रूट तीन से गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो रूट तीन गुना रूट तीन, तीन हो जाएगा, और चार तिया बारह, तो लिख देंगे यहाँ पे प्लस बारह बटा, तो फिर से इसको देख लेते हैं एक बार। तो पाँच से पहले सात को गुना करेंगे तो पाँच सते पैंतीस, फिर पाँच से चार रूट तीन को गुना करेंगे तो पाँच चौक बीस रूट तीन हो जाएगा, फिर रूट तीन से सात को गुना करेंगे तो सात रूट तीन, फिर रूट तीन से चार रूट तीन को गुना करेंगे तो रूट तीन गुना रूट तीन तीन और चार तिया बारह, इस तरह लिख लेंगे। अब सात माइनस चार रूट तीन गुना सात प्लस चार रूट तीन, तो ए माइनस बी गुना A plus B, A minus B गुना ए प्लस बी क्या हो जाएगा, तो A square minus B square बराबर होता है ए माइनस बी गुना ए प्लस बी। तो ए के जगह पे सात है, बी के जगह पे चार रूट तीन है, तो क्या लिख देंगे, A square minus B square. तो लिखेंगे ए स्क्वायर यानी सात का वर्ग माइनस बी स्क्वायर, बी में कौन है, चार रूट तीन है, तो चार रूट तीन का वर्ग, तो A square minus B square इस तरह लिख लेंगे और बराबर में जो है उसको लिख देते हैं। तो सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी बराबर में क्या है, सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी, तो रूट तीन बी को हम नीचे लिख लिए हैं, इधर देखिए जगह नहीं है सामने, तो सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी बराबर में लिख लेंगे। अब यहाँ पे पैंतीस और बारह को जोड़ेंगे, पैंतीस और बारह कितना हो जाएगा, पैंतीस दस पैंतालीस दो सैंतालीस, तो लिख लेंगे यहाँ पे सैंतालीस प्लस अब बीस रूट तीन और सात रूट तीन को जोड़ेंगे तो बीस सात सत्ताईस रूट तीन हो जाएगा। बीस रूट तीन प्लस सात रूट तीन क्या हो जाएगा, सत्ताईस रूट तीन बटा सात का वर्ग क्या होगा, उनचास माइनस चार रूट तीन का वर्ग, चार का वर्ग सोलह। देखिए चार रूट तीन का वर्ग क्या हो जाएगा, चार का वर्ग सोलह रूट तीन का वर्ग तीन, चार का वर्ग सोलह और रूट तीन का वर्ग क्या हो जाएगा, तीन, तो सोलह तिया अड़तालीस गुना कर देंगे तो चार का वर्ग सोलह और रूट तीन का वर्ग यानी रूट तीन गुना रूट तीन तीन होगा, तो चार का वर्ग सोलह और तीन को गुना कर देंगे क्योंकि वर्ग निकालना है, तो चार रूट तीन का वर्ग हो गया सोलह तिया अड़तालीस, तो यहाँ पे अड़तालीस लिख देंगे, बराबर में क्या है, सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी, रूट तीन बी। अब लिख लेंगे तो ये हो जाएगा सैंतालीस प्लस सत्ताईस रूट तीन बटा उनचास माइनस अड़तालीस, उनचास में से अड़तालीस को घटाएंगे तो एक आ जाएगा, तो यहाँ पे एक लिख लेंगे, बराबर सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी, इस तरह लिख लेंगे। तो अब इसको हम लिख सकते हैं सैंतालीस प्लस सत्ताईस रूट तीन बराबर सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी, इस तरह लिख लेंगे क्योंकि बटा में एक है तो उसको लिखें या ना लिखें, बटा में एक कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। तो सैंतालीस प्लस सत्ताईस रूट तीन बराबर क्या आ गया, सैंतालीस ए प्लस रूट तीन बी, ये तो दिया हुआ था। तो देखिए दोनों तरफ बराबर है, यानी बराबर के बायां पक्ष और बराबर के दायां पक्ष दोनों बराबर है। तो सैंतालीस यहाँ भी है, सैंतालीस यहाँ भी है, तो ए बराबर क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, क्योंकि सैंतालीस गुना एक सैंतालीस होता है, तो ए बराबर एक हो जाएगा। और बी देखिए यहाँ रूट तीन बी है और यहाँ सत्ताईस रूट तीन है, तो हम इसको लिख सकते हैं इस तरह से, तो या इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, या सैतालीस गुना एक प्लस सत्ताईस रूट तीन बराबर सैंतालीस ए प्लस बी रूट तीन। देखिए कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, क्योंकि सैंतालीस गुना एक, सैंतालीस, सैंतालीस को हम लिख सकते हैं सैंतालीस गुना एक, क्योंकि सैंतालीस में एक गुना करेंगे तो भी सैंतालीस ही आएगा। तो सैंतालीस को हम सैंतालीस गुना एक लिख दिए हैं, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। प्लस सत्ताईस रूट तीन को सत्ताईस रूट तीन ही रहने देंगे, यहाँ पे प्लस का चिन्ह है, बराबर। अब देखिए सैंतालीस ए, ठीक है, तो ए, ए के जगह पे क्या होगा, एक होगा, क्योंकि दोनों तरफ बराबर है, तो यहाँ भी सैंतालीस है, यहाँ भी सैंतालीस है, तो ए के जगह पे एक होगा, यानी ए के जगह पे एक होगा, क्योंकि सैंतालीस ए यानी सैंतालीस के साथ एक गुना में है और यहाँ पे सैंतालीस गुना एक है, तो ए के जगह पे एक हो जाएगा। और सत्ताईस रूट तीन है यहाँ पे, प्लस सत्ताईस रूट तीन है, तो यहाँ पे प्लस बी रूट तीन, प्लस बी रूट तीन। अब रूट तीन रूट तीन, देखिए बी के साथ रूट तीन गुना हो रहा है, यहाँ पे सत्ताईस के साथ रूट तीन गुना हो रहा है, तो रूट तीन बी को हम लिख सकते हैं बी रूट तीन, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, रूट तीन गुना बी लिखें चाहे बी गुना रूट तीन लिखें, एक ही बात है। तो देखिए रूट तीन रूट तीन, यहाँ पे सत्ताईस रूट तीन के साथ गुना हो रहा है, यहाँ पे बी रूट तीन के साथ गुना हो रहा है, तो क्या हो जाएगा, अतः तो हम लिख देंगे अतः ए बराबर, ए बराबर क्या आ गया, एक, ए बराबर एक कॉमा बी बराबर सत्ताईस। तो देखिए सैंतालीस ए है, यहाँ पे सैंतालीस गुना एक है, तो ए बराबर एक हो जाएगा, और यहाँ पे सैंतालीस ये सत्ताईस रूट तीन है, यहाँ पे बी रूट तीन है, तो बी के जगह पे क्या है सत्ताईस, यानी बी बराबर सत्ताईस हो जाएगा। तो इसका उत्तर आ चुका है ए बराबर एक और बी बराबर सत्ताईस। तो इस तरह से प्रश्न बीस हल करेंगे।